Hello and welcome friends Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ Microsoft Excel का 2016 वर्जन मैंने open किया है एक shortcut key के बारे में बात करेंगे जो की है copyright का sign बनाने के बारे में तो यहाँ पर copyright का symbol बना हुआ है अब इसके लिए आप क्या shortcut key प्रेस करेंगे आईए समझते हैं यहाँ पर अगर आपको copyright लगाना है तो आपको keyboard से प्रेस करना है alt alt प्रेस किये कि आपको प्रेस करना है 169 तो जैसे ही प्रेस किया मैंने तो आप देख सकते हैं copyright का symbol आ गया ठीक है अब यहाँ पर हमें copyright का symbol तो बनाने आ गया alt 0179 प्रेस करके हम copyright का symbol बना सकते हैं लेकिन अब हमें registered का symbol बनाना है अब यह registered का symbol आपको दिख रहा होगा इसको बनाने के लिए क्या प्रेस करेंगे कौन सी shortcut की प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है पहले alt और फिर प्रेस करना है 0174 यानि 174 ठीक है 0174 तो जैसे ही आप यह प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आर का symbol बन जाएगा यानि registered का यहाँ पर फिर मैं करके दिखाता हूँ alt 0174 जैसे ही प्रेस किया तो यहाँ रजिस्टर का symbol बन गया और अगर आपको बनाना है copyright का symbol तो सबसे पहले प्रेस किजिए और फिर 0169 तो जैसे ही प्रेस करेंगे तो copyright का symbol बन जाएगा उमीद करता हूँ वीडियो समझ में आई होगी वीडियो अच्छे लगे तो शेयर करें थैंक्यो फूर आचिंग दिस वीडियो